महिलाओं का एक अलग ही महत्तु होता है कहते हैं जहां महिलाओं का स्चमान मिलता है वहां मालक्षमी वास करती है और उस घर में तरक्की भी होता है सास्त्रों के अनुसार महिलाओं के कुछ कारे ऐसे भी बताये गए है जिसे करने से पूरे घर को नुक्षान होता है माना जाता है कि कोई भी कारे करने का एक निस्चित समय होता है महिलाओं के कुछ कारे ऐसे होते हैं जिने दिन में किया जाता है वहें कुछ कारे ऐसे भी होते हैं जिने महिला रात में करती हैं लेकिन इनमें से कुछ कारे ऐसे होते हैं जिने साफ तौर रात में करने से मना किया गया है तो आये जानते हैं कि रात को कौन से छे काम हैं जिने नहीं करना चाहिए जिससे आप इसमें आपका परिवार आता है पहला शुरज डूमने के बाद किसी भी बाहर के ब्यक्ति को दूधिया दही न दे इससे घर की आर्थी किस्तिती पर बूरा प्रभाव पड़ता है और घर की तरक्की भी नहीं होती है दुष्रा रात को सोने से पहले खाने के बरतन साप करके सोना चाहिए इससे बिमारी आपके घर में परवेश करती है और घंदगी के कारण लक्षमी नहीं धहरती है आज के समय में घर की महिलाएं नौकरों से बरतन शाप करवाती है जिसके लिए वो रात को बरतन गंते ही छोड़ देती है लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए इससे आपके घर में कभी लक्ष्मी नहीं आएगी रात में महिलाओं को खुले बाल रखकर नहीं सोना चाहिए क्योंकि माना जाता है कि रात में खुले बाल सोने पर नकरात्मक शक्तियां आकरशित होती है इसलिए रात को नकिवल महिलाएं वरन चोटी रखने वाले पूरुष भी अपनी चोटी को बाद लेते हैं रात को सोने से पहले घर के कमरे में रखे सिंधा या काला नमक और शुबव उठकर सबसे पहले बिना किसी के बताय हुए उसे इकटा कर किसी नाले में फेक दे महिलाओं को सोने से पहले जाड़ों को सही दिसा में रखना चाहिए यानि महिलाओं सोने से पहले जाड़ों को दक्षिन दिसा में रख दे इससे धन लख्ष्मी की बढ़ोतरी होती है बेड की सिरहाने फूल कर भी नहीं रखना चाहिए इससे आपकी घर की लक्ष्मी रुख जाएगी महिलाए अगर ये काम नहीं करती हैं तो उनके घर में शुक्षमरेदी वधन की बर्शा होगी निव्जरूम से अमेजिंग वर्ड की रिपोर